सबसे पहले आप सभी को क्रिसमस फेस्टिवल की शुभकामनाएं। Merry Christmas to all my brothers and sisters of Hyderabad. Lord Jesus Christ का जो मैसेज है लव, अफेक्शन और कंपैशन का, आज उसका बहुत ज़्यादा रेलिवेंस है हमारे सोसाइटी में। और आज के दिन वैकुंठ एकादशी भी है, जिसके लिए हमारे सिटी पुलिस के तरफ से सभी को शुभकांक्षलु। आज के दिन एक स्क्रिप्चर में पद्म पुराण पुराण में लिखा गया है कि भगवान विष्णु एक राक्षस को मारने के लिए एक नया वेपन बनाए थे। तो हर एज में जो सोसाइटी के क्रिमिनल्स होते हैं, बैड एलिमेंट्स होते हैं, उनको कंट्रोल करने के लिए नया नया चीज़ बनाना पड़ता है। और आज मॉडर्न एज में सीसीटीवी कैमरा, PD Act शायद इसी तरीके का एक चीज़ है। आज सुबह हमारे डीसीपी टास्क फोर्स राधा किशन के नेतृत्व में और उनके साथ पूरे टास्क फोर्स मिलकर most notorious criminal property offender of Telangana state Manthri Shankar और उनके तीन एसोसिएट को अरेस्ट किए। ये बेगमपेट पुलिस स्टेशन के हेल्प से भी हुआ। और जो बाकी तीन क्रिमिनल हैं, Abdul Latif Khan, Mohammad Majid, Mohd Imtiyaz Ahmed, ये लोग Rachakonda कमिश्नरेट और Hyderabad कमिश्नरेट में बहुत सारे प्रॉपर्टी ऑफेंसेस किए। Manthri Shankar के बारे में आप लोग जानते हैं, शायद Hyderabad ही नहीं पूरे तेलंगाना का ये सबसे नोटोरियस प्रॉपर्टी ऑफेंडर है, जिसका एज अभी 60 है, रहने वाला Mahamoodguda Chilkalguda, और इसका एक सिटी डॉसियर क्रिमिनल शीट भी है नंबर 1120 Chilkalguda पुलिस स्टेशन का। इसके ऊपर अभी तक 250 हाउस बर्गलरीज और theft केसेस का केसेस है, और जिसमें 209 केसेस में इसके इसको कन्विक्शन भी हुआ है। Four टाइम्स PD Act में ये जेल गया। और इसके बाकी जो एसोसिएट हैं, Abdul Latif Khan son of Syed Rashid Khan, age 27, Falaknuma का रहने वाला है, और ये इसके पहले 10 केसेस इसके ऊपर था।
Mohammad Majid son of Mohammad Sadiq Bhavani Nagar का रहने वाला है और एक राउडी शीटर भी है और इसके ऊपर सेवन बॉडीली ऑफेंसेस भी हैं और ये भी पहले एक बार PD Act में भवानी नगर पुलिस स्टेशन के तरफ से जेल गया था। Mohammad Imtiyaz Ahmad alias Immu son of Mohammad Pasha Vidyanagar Nallakunta का रहने वाला है और ये ऑटोमा ऑटोमोबाइल theft offender है। इसके पहले 13 ऑटोमोबाइल theft cases में ये अरेस्ट हो चुका है और इसके ऊपर भी PD Act पहले था। जो दिसंबर चार को ये बाहर जेल से आया Manthri Shankar और उसके बाद ये क्रिमिनल गैंग मिलकर टोटल छः केसेस किए हैं इतने कम समय में, जिसमें कि बेगमपेट में दो, नलकुंटा में एक, कुशाईगुड़ा राचकोंडा में एक, दो, वनस्थलीपुरम राचकोंडा में एक। और जो प्रॉपर्टी सीज्ड हुए हैं उसमें twelve lakh nine thousand rupees cash, silver ornament five hundred grams, एक यामाहा मोटरसाइकिल, एक होंडा एक्टिवा मोटरसाइकिल और ये क्राइम करने के लिए जो टूल्स हैं, आयरन रॉड, स्क्रू ड्राइवर, इसकी सबकी रिकवरी हुई है। Manthri Shankar 1979 से बहुत जगह क्राइम करता रहा है और बाद में चार बार ये PD Act के तहत जेल में भी गया और इसके बाकी जो ऑफेंड जो कलीग हैं, अब्दुल लतीफ़, मोहम्मद माजिद, इम्तियाज़, इसके ऊपर भी बहुत सारे केसेस हैं। इन लोग का एमओ रहता था कि दिन में जाकर आइडेंटिफाई करते थे कौन कौन से घर में इनमेट्स नहीं हैं जिसमें बाहर से लॉक लगा हुआ है, और रात के वक्त पर्टिकुलरली एक बजे से लेकर चार बजे के बीच में वो लॉक ब्रेक करके ये लोग हाउस ब्रेक करके थेफ्ट करते थे। Manthri Shankar का कहना था कि ऐसा कोई लॉक नहीं है जिसको ये 10 से 15 सेकंड के अंदर नहीं खोल सकता हो। और ये आज सुबह जो ऑपरेशन में गिरफ्तारी हुई उसमें हमारे DCP task force Radha Kishan Rao के नेतृत्व में पूरा काम हुआ और उनके साथ हमारे officer K Nageshwar Rao, inspector of police task force north zone, sub inspector officer G Raj Rajshekhar Reddy, K Srikanth, B Parmeshwar और North Zone Task Force की पूरी टीम ने ये काम बहुत बाखूबी से किया, जिसके लिए मैं उनको हार्टी कॉन्ग्रेचुलेशंस कहता हूँ। Thank you.